हेलो दोस्तों आज मैं आपको ये पाउंच फिलिंग की मशिन की फ्लेवर बनाना सिखाऊंगा एक वीडियो आपके लिए स्मॉल बना रहे है ये अभी हम लोगोंने 8 किलो इसमें सक्कर डाली है एट किलो इसमें हम लोगोंने सुगर डाला है और 7 लिटर पानी यानिके 7 अब ये चाशनी है ठीक है तो इस तरह का यह है इसमें फ्लेवर बनेगा और यह अम लोगोंने 15 लिटर इसमें पानी लोड करके रखा है आपके लिए तो अभी आपको दिखा दो फ्लेवर कैसे बनाना है कि अभी हम लोगोंने इसमें 8 किलो शक्कर डाली 7 लिटर पानी डा प्लेवर देखिए इसमें हम लोग ने लिक्वीड इसका एड़ कर दिया इसकी जिसका खुश्मू भी बहुत अच्छी आ रही है अभी यह अभी लिक्वीड डाल दिया अभी इसका एक पाउडर आएगा अभी वह डालते है इसमें पाउडर डाल दिजिए यह इसकी हम लोग ने उसमें पाउडर भी डाल दी अभी इससे अच्छे से गोलना है इसको ठीक है तो इसको गोल लिते हैं भी इसके बन गई अपनी फ्लेवर यह रेडी हो गया बहुत ही इजी है फ्लेवर बनाना बहुत ही हाट नहीं है बहुत ही इजी है पोगे हो गये ये फ्लेवर रेडी होगे अभी अभी इसको यह यह अभी एपना जो फ्लेवर बना है वह 8 किलो शक्कर और 7 लिटर पानी यानि कि अभी अपना मट्रियल ट्रेडी हो गया है, 15 से 16 लिटर ये एक बारी में हम लोगों ने रेडी कर लिया यानि कि आप कॉस्टिंग जोड सकते हो आपके वहां पे जो शक्कर की रेट है उसके इसाब से और इस वह फ्लेवर का पैकेट है जो आप हम से रेट फोन करके पूछ सकते हो यानि कि बहुत ही आपको सस्ता पड़ेगा अभी इसको है ना पानी में डालते हैं अभी पांच ल पड़ेगा अच्छे से इसको बनाना है और यह एकदम चन्नी भी एकदम अच्छी उसकरनी आपको इसमें डश्ट बश्ट ना जाए यह थोड़ा केरफुली रहना है ताकि या होगा कोई अपने को कॉम्प्लेंट ना आए ठीक है तो यह अभी बीस लिटर अपका सिरफ र तो इसी तरह आपको फ्लेवर बनाना है जिससे आपकी फ्लेवर भी बहुत अच्छी रहेगी और प्रोड़क्ट भी काफी मार्किट में अच्छी चलेगी और इसका टीस्ट भी बहुत अच्छा अलफान्जो मेंगो है यह फ्लेवर अब इसको मशीन के साथ जो भी मशीन आपकी पाहुच फिलिंग की या बॉटल फिलिंग की उसके साथ अच्छ कर देना है यह जैसे कि हम लोग अभी इसमें डाले गया यह मशीन में आपके लिए वीडियो भी बनाएगे यह वाली थैंक्यू फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्तुरिया